जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं लास्ट है आज का अंतिम प्रहार मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न के साथ मैं आपको बता दूंगा कॉपी कैसे लिखनी है, Biology की कॉपी किस प्रकार से लिखोगे, जो कि आपका जो है ना एग्जामिनर देख करके 100 में से 100 नंबर पूरे पक्का दे देंगे। तो आपको जो है ना आज मैं पूरे 100 में से 100 नंबर पूरे पक्का दिलवा दूंगा। तो आपको क्या करना है, अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से जा करके सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और ए टू जेड जितने भी मैंने पॉइंट लिख रखा है, कॉपी कैसे लिखनी है, किस प्रकार से लिखोगे, जो कि 100 में से 100 नंबर आ जाएगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर लिख रखा है पार्ट सिक्स, पार्ट सिक्स आज का, और 100% पूरे अंक आपको दिलवा दूंगा। आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है आपको आज बस 5 नियम आपको बढ़िया तरीके से पता होना चाहिए, यानी कि कॉपी लिखना तो पहला नियम हो गया और 5 नियम मैं अलग से और बता रहा हूँ और आपको क्या क्या सावधानी रखनी है ये सब कुछ मैं बता रहा हूँ, तो ध्यान से देखते जाना। सबसे पहले देखिए पॉइंट सुन लीजिए, जो पॉइंट मैंने बना रखा है। आग लगा दो पानी में, आग लगा दो पानी में, जवानी उसे कहते हैं, जवानी उसे कहते हैं। छीन लो यूपी बोर्ड से नंबर, छीन लो यूपी बोर्ड से नंबर 27 फरवरी के दिन रवानी उसे कहते हैं। तो मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न के साथ मैं आपको बता रहा हूं, तो आपको क्या करना है, लास्ट तक पूरे पांचों के पांचों पॉइंट आपको देख करके तभी जाना है। केवल और केवल 5 मिनट में पूरे मैं प्रश्न के साथ अच्छे तरीके से सब कुछ बता रहा हूं, तो ध्यान से देखते जाना। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने लिख रखा है पॉइंट नंबर 1, यानी कि नियम नंबर 1, पेज यानी कि पहला पेज एवं दूसरा पेज साफ एवं सुंदर लिखना है। Biology की कॉपी की पहली पेज एवं दूसरी पेज साफ एवं सुंदर एवं स्वच्छ लिखना है। अच्छे तरीके से लिखोगे तो एग्जामिनर जो है ना पूरे फुल में से फुल मार्क्स आपको दे करके चले जाएंगे। तो आपको इसी चीज को ध्यान से साफ एवं सुंदर लिखना है पहले एवं दूसरे पेज में। दूसरा नियम, दूसरा नियम क्या है, Biology में चित्र का यानी कि चित्र को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। और कौन कौन सा चित्र आपको प्रैक्टिस करनी है, सभी चित्र को मैं दे रहा हूं, आपको क्या करना है, सभी चित्र को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करके जाना है। तो एग्जामिनर जो है ना चित्र के अकॉर्डिंग ही आपको जीव विज्ञान में पूरा फुल में से फुल मार्क्स दे करके जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए, पॉइंट नंबर 3 यानी कि नियम नंबर 3, Biology में टिप्पणी वाले जितने भी प्रश्न हैं, यानी टिप्पणी वाले जितने प्रश्न आपको देखने को मिलेगा, आपको क्या करना है, उस प्रश्न को पढ़ करके अगर आपको आता है, याद है, तो आपको अच्छे तरीके से लिख देना है। अगर आपको याद नहीं है तो आपको क्या करना है, ट्रिक के हिसाब से उसको क्या करना, बना करके लिख करके आना है, कॉपी खाली नहीं छोड़नी है। तो ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा पॉइंट टू पॉइंट सब कुछ समझा देता हूं। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट पॉइंट है पॉइंट नंबर 4। नियम नंबर 4 क्या कह रहा है, Biology का लास्ट वाले पेज जो होता है, लास्ट वाले कॉपी की पेज, उसको क्या करना है, साफ एवं सुंदर एवं स्वच्छ लिखना है। 100% आपको अच्छे तरीके से लिखना है, क्योंकि अगर आप अच्छे तरीके से लिखोगे ना तो एग्जामिनर क्या करेंगे, 100 में से 100 नंबर आपको पूरे में से पूरे, बट्टे में से बट्टे दे करके जाएंगे। तो आपको क्या करना है, अच्छे तरीके से इस सावधानियों को पूरा पूरा पालन करनी है। नेक्स्ट नियम देख लीजिए, लास्ट नियम है हमारा आज का। ये देखिए Biology में चित्र बना करके उसे लिख करके भी आ सकते हो। मान लीजिए आपने कोई डायग्राम बना लिया और उसके बारे में अच्छे तरीके से लिख सकते हो, तो मैं कॉपी लिखना भी सिखा रहा हूं किस प्रकार से लिखोगे, पूरा प्रश्न अच्छे तरीके से समझा देता हूं। तो पूरे पूरे लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना, केवल और केवल पांच मिनट में पूरा वीडियो मैं कवर कर दूंगा और आपको अच्छे तरीके से समझा दूंगा। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने चित्र बना रखा है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है ये। कल यानी आज के पेपर में, यानी कि आज दोपहर दो बजे की पेपर में यही प्रश्न आपके जो है एग्जाम में टपक से टपक जाएगा, तो अच्छे तरीके से इसको याद कर लेना है। देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है पुरुष जनन तंत्र, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो आपको क्या करना है, मैंने यहाँ पर हिंदी में भी नाम लिख करके समझा दिया है। तो आपको क्या करना है, इसको जल्दी से जाकर के स्क्रीनशॉट ले लेनी है और इसको अच्छे तरीके से याद कर लेना है। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू का चित्र देख लीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। यहां पर मैंने लिख रखा है प्रश्न नंबर टू, स्त्री जनन तंत्र का नामांकित चित्र बना करके समझाइए, और आप इसके बारे में भी लिख सकते हो, तो मैं इसके बारे में भी लिखना सिखाऊंगा, तो ध्यान से देखते जाना। देखिए आपको क्या करना है, इस डायग्राम को अच्छे तरीके से सौ परसेंट प्रैक्टिस कर लीजिए और जल्दी जल्दी आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेकर के और इसको अपने कॉपी में नोट कर लेनी है और जल्दी जल्दी इसको तैयारी कर लीजिए। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूं। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question number three क्या है, अंडाशय की अनुप्रस्थ काट का नामांकित चित्र बनाइए। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, सौ परसेंट इसको अच्छे तरीके से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको अच्छे तरीके से नोट कॉपी में बार बार बना करके प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि मैंने इसका नाम भी लिख रखा है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूं। तो देख लीजिए प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार क्या कह रहा है, यानी कि शुक्राणु का आरेख बना करके इसके बारे में भी आपको लिखना है। तो किस प्रकार से लिखोगे सब कुछ समझा रहा हूं। तो जल्दी से जाकर के आपको क्या करना है, शुक्राणु वाले का चित्र यानी डायग्राम को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेनी है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पांच। प्रश्न नंबर पांच क्या कह रहा है, यानी कि ग्राफिक यानी ग्राफी पुटिका के बारे में आपको पता होना चाहिए। ग्राफी पुटिका का चित्र अच्छे तरीके से बना लेनी है। सौ परसेंट यही प्रश्न जो है ना आज के एग्जाम में दो बजे ये पक्का टपक से टपक जाएगा। तो अच्छे तरीके से आपको क्या करना है, नोट कॉपी में नोट करके जल्दी जल्दी इसको प्रैक्टिस कर लेनी है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूं। देखिए फ्रेंड, आपको एक चीज बता देता हूं, अगर आपने चित्र को बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस कर लिया ना, यानी कि पक्के तरीके से, आपको क्या करना है, डायग्राम को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लिया ना, तो गारंटी है आप सौ परसेंट पास हो।
अगर आप नहीं प्रैक्टिस करोगे तो गारंटी है आप कितना भी पढ़ के जाओ लेकिन आपने डायग्राम नहीं बनाया और इसके बारे में नहीं लिखना सीखा तो आपको जो है ना एग्जामिनर क्या करेंगे, जीव विज्ञान में पक्का फेल कर देंगे। तो आपको क्या करना, सभी को डायग्राम अच्छे तरीके से बना लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कॉपी में भी बना रखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इसका क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर छह इसको बना देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है एक पुष्प के लंबवत काट के निषेचन, निषेचन के पश्चात प्रक्रिया क्या होता है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो आपको क्या करना है, इस डायग्राम को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेनी है, क्योंकि आपको क्या करना है, जल्दी जल्दी इसको स्क्रीनशॉट लीजिए। और देखिए मैं ऊपर नीचे करके आपको दिखा देता हूँ, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, तो जल्दी से जाकर के स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, ये क्वेश्चन नंबर सात हो गया। अब देखिए यहाँ पर मैंने लिख रखा है परिपक्व पराग कोश। परिपक्व पराग कोश के बारे में आपको पता होना चाहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है। आपको हिंदी में चार पांच नाम याद कर लेना और इस डायग्राम को अमीबा की तरह बना देना, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, आपको समझ में आ गया होगा। जल्दी से जाकर के आपको इसको क्या कीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए और जल्दी से जाकर के इसको प्रैक्टिस कीजिए। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूं। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हमारा आठ है, क्वेश्चन नंबर आठ मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, शुक्राणु की संरचना कीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लेना है, यह पक्का आने वाला है। तो जल्दी से जाकर के आपको क्या करना है, स्क्रीनशॉट लेकर के पूरे अच्छे तरीके से तैयारी कर लेना है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न नंबर हमारा है नौवा, प्रश्न नंबर नौवा को अच्छे तरीके से देख लेना है क्योंकि मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न बता रहा हूं। आपको क्या करना है, केवल और केवल बस इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हो। तो देखिए नौवा क्वेश्चन आपको अच्छे से नहीं दिख रहा होगा, मैं अच्छे से दिखा करके आपको समझा देता हूं। देखिए फ्रेंड नौवा क्वेश्चन है ग्राफिक पुटिका या पुटक भी बोल सकते हो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको इस प्रकार से बनाना है, यानी कि आम टाइप से बना करके इसका चार नाम दे देना है, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप इसी प्रकार से दिखा देता हूं, जल्दी जल्दी आप इसके बारे में पढ़ लीजिए। चलिए अच्छे तरीके से दिखा रहा हूं ना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ये पक्का आज दो बजे पक्का टपक से टपक जाएगा। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, आपको क्या करना है, आम का अनुप्रस्थ काट, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो इस प्रकार से आप आम का बना सकते हो अच्छे तरीके से डायग्राम और सीख सकते हो। तो जल्दी जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, अच्छे तरीके से इसको प्रैक्टिस कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर देखिए और नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, क्योंकि ये भी प्रश्न जो ना डायग्राम का ही है, जितने भी डायग्राम यानी कि मैं चित्र बनवा रहा हूं, आपको क्या करना, सभी को प्रैक्टिस करके जाना है। देखिए फ्रेंड ये लास्ट डायग्राम है जो कि मैंने पहले बता दिया था। ये देखिए पुरुष, पुरुष जननांग यानी पुरुष जननांग अंग के सचित्र वर्णन कीजिए, मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, और स्त्री जननांग का दोनों ही मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो आपको क्या करना है, इसको नोट कॉपी में नोट करके अच्छे तरीके से याद जरूर कर लेना। चलिए अब आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा होगा तो जल्दी से जाकर के एक लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना, जिससे कि क्या है कि हमें जो है अच्छा लगेगा।
और अगर चैनल पर नए हो तो जल्दी से जाकर के सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ऑल कर देना, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले फ्रेंड। तो चलिए इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.